बिहार में जाति आधारित गणना के रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया गया, जिसके बाद अब ऐसी कई राजनीतिक पार्टियाँ हैं, कई ऐसे नेता हैं जो इसे गलत बता रहे हैं। उनका कहना है कि जातीय जनगणना में बड़ा हेरफेर हुआ है। सबसे पहले तो लोजपा रामविलास के नेता चिराग पासवान ने ही ये सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि एक जाति विशेष को लाभ पहुंचाने के लिए इस तरीके के आंकड़े को सामने रखा गया है। कई ऐसे दलित की जातियां हैं जिनके आबादी को बेहद कमतर आंका गया है। अब इसे लेकर देखिए, सवर्ण समाज की अगर हम बात करें तो Ravishankar Prasad कायस्थ समाज से आते हैं। उन्होंने सीधा सवाल किया है कि जिस कायस्थ जाति की आबादी 1931 में 1.2% थी, वो आधी कैसे हो गई। इस बार जो जातीय जनगणना का रिपोर्ट सामने आया है उसमें कायस्थों की आबादी को 0.6% बताया है। तो मीडिया ब्रीफिंग के दौरान Ravishankar Prasad ने यह आंकड़े को गलत बताया है। उन्होंने साफ कहा है कि किसी भी कीमत पर कायस्थ जाति जो है बिहार में वो 1% से कम तो किसी कीमत पर नहीं हो सकती है। Ravishankar Prasad ने दावा किया है कि बहुत से लोगों के फोन आ रहे हैं। सांसद ने यहां तक कहा कि जिस तरह से हमारी जाति कायस्थ की संख्या बताई गई है उस संख्या को देखकर हंसी आती है। बहुत से लोगों का कहना है कि सर्वे ठीक से नहीं हुआ, उन लोगों के पास गणना करने वाले कोई नहीं पहुंचा है। Ravishankar Prasad ने नीतीश कुमार से सवाल किया है कि आखिर ये आंकड़े कैसे जुटाए गए हैं। क्या 24 दिनों के अंदर में सभी की गणना हो गई? बिहार की आबादी जो कि लगभग 13.5 करोड़ है, क्या महज कुछ शिक्षक और कुछ गणना कर्मी मिलकर इस काम को इतनी जल्दी से कैसे निपटा दिए हैं? तो ये इस तरीके के तमाम सवाल जो है वो Ravishankar Prasad के द्वारा उठाया गया है। उन्होंने आगे ये सवाल किया है कि हम पूछना चाहते हैं कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली सरकार ने किस तरह से ये सर्वेक्षण किया है। टीवी चैनल दिखा रहे हैं कि अति पिछड़ी जाति के लोग के मोहल्ले में को छोड़ दिया जाए। हमारे पास इस तरीके की बहुत शिकायतें आ रही हैं कि डेटा एकत्रित करने में बड़ा गड़बड़ किया गया है। पटना के ही कई ऐसे इलाके हैं, ग्रामीण इलाकों को तो अब छोड़ ही दीजिए, जहां पर कोई भी गणना कर्मी नहीं पहुंचा है। तो देखिए, अब बिहार में लगभग कुशवाहा समाज हो या फिर कायस्थ समाज हो, एक दो जातियों को छोड़कर जिनकी आबादी बेहद अधिक बताई गई है, लगभग सभी जाति के जो नेता हैं वो धीरे-धीरे अब सामने आ रहे हैं। और सबसे बड़ा शक तो नीरज कुमार पैदा कर कर दिए जब उन्होंने उपेंद्र कुशवाहा के सारी निजी जानकारियों को सार्वजनिक कर दिया। उस शपथ पत्र के बावजूद जिस शपथ पत्र को बिहार सरकार ने पटना के सभी, पटना हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट में दिया था कि किसी भी कीमत पर किसी भी व्यक्ति का गणना से संबंधित कोई भी जो निजी जानकारी होगी उसे सार्वजनिक नहीं किया जाएगा। तो सवाल अब ये उठने लगा है कि आखिरकार नीरज कुमार जो पार्टी के नेता हैं, एमएलसी है, मुख्य प्रवक्ता है, उनके पास ये आंकड़े कैसे पहुंच गए? उसके बाद ये भी सवाल उठता है कि और इतने की, और, और इस तरीके के कितने नेता हैं जदयू में या राजद में जिनके पास इस तरीके का आंकड़ा पड़ा हुआ होगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया।